नमस्कार। दुनिया में एक नई तरह की मंदी आ रही है और इस मंदी में बहुत से लोग इफेक्ट हो रहे हैं। कहीं आप तो इस मंदी का शिकार नहीं हो रहे। एक बात बता दूं आपको पहले मैं कि मैं पैसों की मंदी के बारे में बात नहीं कर रहा हूं, मैं एक अलग तरह की मंदी के बारे में बात कर रहा हूं। अभी हाल ही में सर्वे आया है, बड़ा सरप्राइज सर्वे आया है, चौंकाने वाला आया है। अब आप कहोगे सर आप पैसों की मंदी के बारे में बात नहीं कर रहे हो, अलग तरह की मंदी, what is this, what is the recession of, of different type of, not a like money. Yes, मैं डेफिनेटली एक डिफरेंट टाइप की मंदी के बारे में बात कर रहा हूं और अगर अभी बात करूंगा तो आप खुद उससे जुड़े हुए महसूस करोगे। और वो मंदी है अकेलेपन को महसूस करने की मंदी। आजकल के युवा, आजकल के लोग अधिकतर अकेलेपन से जूझ रहे हैं। अभी हाल ही में सर्वे आया कि अकेलेपन से जूझना यानी आप 15 सिगरेट पीते हो ना, जितना नुकसान होता है ना उतना नुकसान अकेलेपन के जूझने से होता है। और अभी हाल ही में एक सर्वे आया है 2022 में कि विश्व में 30% लोगों के पास में सच्चे मित्र नहीं है, लंगोटिया यार नहीं है, वो सच्चे मित्र नहीं है जिनके पास जाकर वो अपने दुख दर्द की बात कह सके, उसके फ्रेंड के पास में जाकर अपनी भावनाएं प्रकट कर सके, रिलीज कर सके। ऐसे फ्रेंड आज के जमाने में खत्म होते जा रहे हैं। अभी सर्वे आया, उसने बताया कि लोगों के पास में सच्चे मित्र की कमी है। वो अपनी भावनाएं बताए तो किसको बताएं, बस वो अकेले ही अकेले घुटते रहते हैं, अंदर ही अंदर मरते रहते हैं, वो अपनी भावनाएं किसी को बताए नहीं सकते। आखिर ये मंदी क्यों आ रही है? लोगों के पास में सच्चे मित्र क्यों नहीं है जो उनके रात दिन कभी भी जरूरत पड़े तो उनके साथ खड़े हो सके? उनको ऐसा विश्वास क्यों नहीं है कि वो मेरा मित्र है, जब भी जरूरत होगी तो जब भी जरूरत पड़ेगी तो मैं उसे बुला दूंगा। और वो ऐसा मित्र है कि मैं उसे कोई भी बात कहूंगा तो वो बात सिर्फ उसके पास रखेगा, वो दूसरों को नहीं कहेगा, वो मेरी भावनाओं को समझेगा। आज के समय में ऐसे मित्रों की, ऐसे दोस्तों की कमी हो गई है। डेफिनेटली आप ही सोच रहे होंगे, मैं आपको दावे के साथ कहता हूं, आप ही सोचना अपने मन ही मन कि ऐसे कितने से फ्रेंड हैं आपके पास जो आपकी भावनाओं को समझते हैं, जिसके पास आप जाकर आप अपनी दिल की बात कह सको और जिसके ऊपर आपका भरोसा हो कि मैं रात को 12 बजे भी बुलाऊं तो वो आ जाए। सोचना कि आपके पास इतने मित्र कितने हैं तो पूरा विश्व आज के टाइम में ऐसी मंदी से गुजर रहा है और आने वाले टाइम में तो कहा जा रहा है कि और ज्यादा खतरनाक मंदी आएगी। तो ऐसी मंदी आखिर क्यों आ रही है पता है आपको? सबसे पहले तो ऐसी मंदी आने का कारण है कि आप अपने सर्कल में, आप अपने दोस्तों को टाइम नहीं देते हो। बचपन में दोस्तों के साथ में कितना खेलते थे, कूदते थे। ठीक है, अभी आपको करियर की टेंशन है, अभी आपको समय नहीं, लेकिन थोड़ा बहुत तो समय अपने दोस्तों को देना होगा। जब आप थोड़ा सा समय बिताओ, बिताते हो ना अपने दोस्तों के साथ में, तो अच्छी बॉन्डिंग बनती है, अच्छा रिलेशन बनता है और आपके अंदर और आपके अंदर जितने भी गिले शिकवे और दुख और भावनाएं होती है ना, आप जब दोस्तों के साथ में बैठते हो ना तो दोस्तों को कह सकते हो। तो अपने जो खास दोस्त होते हैं ना, उनके साथ थोड़ा समय बिताइए, आपका मन हल्का होगा और आपकी भावनाएं आप अपने दोस्त को कह सकोगे। अपने संस्कृति से दूर मत होना। आजकल लोग क्या अपनी संस्कृति से भी दूर हो रहे हैं। छोटे मोटे पहले प्रोग्राम होते थे तो सारे दोस्त मिलकर करते थे और खूब इंजॉय करते थे, लेकिन अब किसी को टाइम ही नहीं है। तो अपनी संस्कृति को वापस जीवित करिए, थोड़ा टाइम अपनी संस्कृति को दीजिए। आप सब मिलोगे, बैठोगे, बात करोगे तो आपके बीच में अच्छे विचार आएंगे और आप अपने विचारों को आदान प्रदान अपने दोस्तों के बीच में कर पाओगे। करियर की टेंशन, अधिकतर लोगों को करियर की टेंशन होती है तो वो अपने दोस्तों के साथ में, अपने रिश्तेदारों के साथ टाइम नहीं बिता पाते हैं, बस रात दिन लगे रहते। उस रात दिन लगे रहने के चक्कर में आप अपने अच्छे मित्र खो देते हो। और जब कभी आपको ऐसा फील होता है, अकेलापन महसूस होता है, तो आप किसको अपनी बात कहोगे? किसी को नहीं कह पाते हो और अंदर ही अंदर आप घुटते रहते हो। तो करियर की टेंशन होती है, बिल्कुल होती है, लेकिन थोड़ा बहुत समय तो अपनों के लिए निकालिए, अपनी भावनाएं बाहर निकालिए। सोशल मीडिया आजकल आप जानते हो, Facebook, YouTube, WhatsApp, Instagram, Facebook पर लोगों के पांच पांच हजार फ्रेंड होते हैं, लेकिन उन पांच फ्रेंड में ऐसे कौन से फ्रेंड हैं जो जरूरत पड़ने पर चौबीस घंटे में कभी भी आपके साथ आ सकते हैं? मुझे नहीं लगता ऐसे कोई होंगे। फ्रेंड लिस्ट तो पांच हजार के बना दी, लेकिन पांच हजार में पांच फ्रेंड भी आपके लायक नहीं होते। तो इस अधिकतर लोग क्या करते हैं, अपने सच्चे मित्रों के साथ टाइम नहीं बिताते हैं, सोशल मीडिया पर टाइम बिताते हैं। जो अदृश्य फ्रेंड होते हैं ना, जो सामने नहीं होते, उनके साथ टाइम बिताते हैं और हकीकत में वो आपके साथ नहीं होते। तो थोड़ा सोशल मीडिया से दूरी रखिए और थोड़े अपने रियल मित्रों के साथ समय बिताइए। जब भी जरूरत पड़ेगी तो वो आपके साथ आएंगे। ये Facebook, Facebook, WhatsApp, Instagram, YouTube, इन सब के फ्रेंड आपके पास नहीं आएंगे जरूरत पड़ेगी तो। रियल फ्रेंड ही आपके जरूरत पड़ेगी तो आपके साथ आएंगे। तो ये दुनिया की नई मंदी अभी आ रही है, इस नई मंदी से आप बचना, वरना आप भी अकेलेपन के शिकार हो जाओगे और अंदर ही अंदर घुटकर मरते रहोगे।